तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की Infranews. पहली खबर जो आ रही है वो, वो हमारे रेलवे से एक बम्पर न्यूज आ रही है, जहां पर काइनेट रेल सॉल्यूशंस जो कि एक जॉइंट वेंचर है हमारी भारतीय रेलवेज और Russian company TMH के साथ, उनके साथ में स्लीपर वंदे भारत एक्सप्रेस बनाने के लिए मराठवाड़ा रेल कोच फैक्ट्री लातूर में काम अभी शुरू हो गया है। तो यहाँ पर दोस्तों ऑपरेशनल काम शुरू हुआ है, जहां पर ये वेंचर 35 साल तक चलेगा। 1920 स्लीपर कोचेस यहाँ पे बनाने हैं और 35 साल तक उनको मेंटेन करना है। पहली बार ऐसा हो रहा है भारत के अंदर कि इतने बड़े लेवल पर हम एक जॉइंट इंटरनेशनल पार्टनरशिप कर रहे हैं भारत में कोच बनाने के लिए। काइनेट रेलवे सॉल्यूशंस जो है यहाँ पे आरवीएनएल के साथ में ऑपरेशंस जो है कमेंस कर चुकी है। तो इनके डिजाइन जो कि बीईएमएल के डिजाइन थे उनसे अलग होने वाले हैं। इनफैक्ट इनके डिजाइन जो बाहर आए थे काइनेट के वो बहुत ज्यादा पसंद किए गए थे। जो बीईएमएल की ट्रेन है वो भी कुछ कम नहीं है, आईसीएफ से उनके काफी ज्यादा अच्छे स्टैंडर्ड ऑफ बिल्ड हमें देखी गई है। तो यहाँ पर काइनेट की भी जो ट्रेन आएगी वो ऑब्वियसली इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की होगी और होपफुली हमें इसके अंदर से भी पहली रेक इस वाले टाइप की रोल आउट होते हुए नजर आएगी। अगली खबर दोस्तों आ रही है मुंबई के कोस्टल रोड से रिलेटेड, जहां पर पहला आर्क ब्रिज जो बांद्रा वर्ली सी लिंक को कनेक्ट करने वाला है वो इसमें ओपन हो जाएगा, ऐसा बीएमसी ने कहा है। 15 सितंबर की टेंटेटिव डेट रखी गई है इसके लिए। और यहाँ पर बेसिकली जो साउथ मुंबई के मरीन ड्राइव से शुरू होने वाला कोस्टल रोड, इसके पहले पड़ाव में टनल ओपन किया, उसके बाद में जो है वर्ली तक के इंटरचेंज तक इसको ओपन किया गया। हालांकि पूरा नहीं था, कुछ कुछ स्ट्रेचेस में ही था, लेकिन जो मेन सबसे काम था बांद्रा वर्ली सी लिंक की वजह से कनेक्ट कर देना, जिसकी वजह से बांद्रा वर्ली सी लिंक आगे जा सकता है पूरे बांद्रा तक। तो ये एक साइड का जो आर्म है वो जल्द इस महीने खुला हो जाएगा और प्रोबेबली इस साल के अंत तक जो है पूरा कोस्टल रोड मुंबई के लोगों के लिए खुलता हुआ हमें नजर आएगा और नॉर्थ बाउंड ट्रैफिक यहाँ पे इनिशियली ओपन अप होगा। अगली खबर दोस्तों जो ये वो है गुरुग्राम सिविक एजेंसी से रिलेटेड, जिन्होंने कहा कि वो यूटिलिटी शिफ्टिंग का काम शुरू करेंगे अगले 15 दिन के अंदर between key stretch of Hero Honda Chowk और उमंग भारद्वाज चौक। तो बेसिकली एक 6 लेन एलिवेटेड कॉरिडोर यहाँ पे प्लान किया गया है रोड का। तो यहाँ पर उस रोड को बनाने के पहले obviously sewage lines, water pipelines, पानी, बिजली जैसी कई चीजें जो होती है उनको शिफ्ट करने की जरूरत है। तो अकॉर्डिंगली यहाँ पर काम किया जाएगा। और एक इंट्रा डिपार्टमेंटल मीटिंग ली गई थी एनएचएआई के साथ में, जहां पर ये डिसीजन लिया गया। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है रेमंड से। तो आप जानते हो गौतम सिंघानिया का जो कंपनी है ये रेमंड, यहाँ पर बहुत नंबर ऑफ इंक्वायरीज आई थी ऐसा इन्होंने कहा है। और यहाँ पे मेन काम ये था कि बांग्लादेश के अंदर इनके जो टेक्सटाइल्स वगैरह बनते हैं उनको वो मैक्सिमम से मैक्सिमम इंडिया में शिफ्ट करवाना चाहते हैं। तो दोस्तों रेमंड आप जानते हो उनका अपना ब्रांड ऑफ लाइन भी चलता है, लेकिन एक टेक्सटाइल जायंट है ये। तो कई दुनिया भर की कंपनीज जो होती है इनके लिए अलग अलग फैब्रिक्स बनाने का काम रेमंड करती है। भारत में तो ऑब्वियसली इनकी शुरुआत हुई थी, भारत में भी बहुत सारे मिल्स है, लेकिन जैसे कई कंपनीज बांग्लादेश चली गई थी और कहीं ना कहीं इंडिया ने ही इस तरीके का कंडीशन बनाया था कि बांग्लादेश को वो इंडस्ट्री मिल जाए ताकि रिलेशन अच्छे रहे। तो ये चीज देखते हुए रेमंड के भी कई सारे फैक्ट्रीज जो है वो बांग्लादेश में थे। अब बांग्लादेश में जो अनरेस्ट आया है उसकी वजह से कई जो ग्लोबल सप्लायर्स है रेमंड के, वो चाहते हैं कि इनकी कंपनीज जो है वो इधर शिफ्ट हो जाए इंडिया में, क्योंकि ऑब्वियसली वहां पे सिचुएशन खराब है और ऑब्वियसली इंडिया एक रेडी कंट्री है टेक्सटाइल इंडस्ट्री को टेक ओवर करने के लिए। तो यहाँ पर इसके लिए रेमंड ग्रुप काम शुरू करेगी, ऐसा उन्होंने कहा है। अगली खबर दोस्तों ये महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस से रिलेटेड, जिन्होंने कहा है कि वो इंटेंसिफाई कर रहे हैं अपने efforts for Nar Par river linking project. तो एक लंबे समय से लटका हुआ प्रोजेक्ट था जो कि ओरिजिनली 1918 में अप्रूव हुआ था। बेसिकली ये पार तार प्रोजेक्ट जो है ये तापी नर्मदा का एक लिंकिंग प्रोजेक्ट है और इसको पॉलिटिकल विल के कारण डेवलप नहीं हो पा रहा था, ये ऐसा कहा गया है। ये लिंकिंग जब हो जाती है तापी नर्मदा वाली, तो इसके वजह से रीजन जो है धुले, नंदुरबार, सोलापुर, वेस्ट विदर्भ, इनको बहुत बड़े लेवल पे पानी मिल जाएगा। जहाँ पे कुछ शहर भी है नासिक, जलगांव, धुले, जिनको सफिशिएंट पानी आज के डेट में नहीं मिलता। इनफैक्ट इनफैक्ट धुले के पास में मेरे नेटिव है, जहां पर गर्मी के समय में जो है कभी कभी जो है फोर्टीन फिफ्टीन डेज में एक बार पानी आता है। तो ऐसे रीजन को पानी की जरूरत है जो इस प्रोजेक्ट की वजह से मिल जाएगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है राजस्थान से, जहां पे गवर्नमेंट प्लान करी कि चौदह इंडस्ट्रियल एस्टेट्स को बनाया जाएगा और उनके इंडस्ट्रियल समिट के पहले उन्होंने ये अनाउंसमेंट की है। तो इनका समिट का नाम है राइजिंग राजस्थान और यह भी शेड्यूल किया गया है कि जयपुर में इसको होस्ट किया जाएगा दिसंबर में, जिसके पहले ही अपॉर्चुनिटीज आई है। इनको द्वारा ये भी कहा गया है कि रेको जो है राजस्थान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इनके द्वारा फोर नाइनटीन इंडस्ट्रियल एरियाज फिलहाल चलाए जाते हैं, forty four thousand functional units है और मेनली अभी जो न्यू इंडस्ट्रियल एरियाज ऑफर हो रहे हैं वो जयपुर के पास में, जहाँ पर one thousand two hundred thirteen hectares of land offer किया जाएगा स्पेसिफिकली एफएमसीजी, ऑटोमोबाइल और हेवी इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज के लिए। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है हमारे डिफेंस इंडस्ट्री से रिलेटेड, जब यूनियन गवर्नमेंट ने डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के जरिए अप्रूवल दे दिया है to acquire military hardware worth rupees one point four five lakh crore. तो 99% यहाँ पे जो ये प्रोक्योरमेंट होगा वो इंडिजीनियस सप्लाई से किया जाएगा, जहां पर future ready combat vehicle, air defence control system, radars, aircraft, fast attack and offshore patrol vessels, इन जैसी चीजें होगी। 1770 एफसीआरवीज भी यहाँ पर होगा, फ्यूचरिस्टिक मिलिट्री टैंक और आर्मर्ड कॉप्स भी यहाँ पर यूज किए जाएंगे पैंतालीस हजार करोड़ के। बड़ा ऑर्डर है और देश के अंदर कई डिफेंस इंडस्ट्री जो सेटअप हो रही है उनको ही ऑर्डर्स मिलेंगे। अगली खबर दोस्तों जारी वो पुणे से, जहां पर महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन या महा मेट्रो ने कहा है कि फाउंडेशन स्टोन वो जल्दी करेंगे स्वारगेट से लेकर कात्रज मेट्रो लाइन के लिए और इसके लिए सेम टाइम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से जो है यहाँ पे काम शुरू किया जाएगा। जो यहाँ के यूनियन मिनिस्टर है फॉर सिविल एविएशन, जो बेसिकली यहाँ के एमपी है, उन्होंने स्वारगेट मेट्रो स्टेशन को विजिट किया, वर्क रिव्यू किया और कहा कि सिर्फ कुछ टेक्निकल क्लियरेंसेस पेंडिंग है, जिसके बाद में मेट्रो अपने पैसेंजर ऑपरेशन शुरू कर पाएगी लोगों के लिए। आज के आसपट्टी सवाल के बारे में बात करें तो सत्य स्वामी पूछते हैं, why is India so overhyped everywhere even though it is failing country with no future. देखो कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जिनको मतलब आप जो पूरा का पूरा उनको अगर दावत दे दो तो उनको किसी चम्मच पे लगा हुआ छोटा सा दाग जो है ना वो उनको वही नजर आता है। तो ऐसे जो चीजें हैं अभी कहीं ना कहीं पे ग्लोबल स्केल पर अगर हम देखें ना तो वो सच नहीं होती है, लेकिन कभी-कभी जो लोग होते हैं वो ब्लैक पिल लेने में ज्यादा विश्वास रखते हैं, तो काइंड ऑफ उस तरीके का ये स्टेटमेंट है।
अभी ऐसा नहीं है कि इंडिया में प्रॉब्लम्स है, दाग है जिनको ठीक करने की जरूरत है, ऑब्वियसली है, लेकिन जहां पे पूरी दुनिया की इकोनॉमी आज क्रम्बलिंग है वहां पे इंडिया अकेली बिग ग्रोइंग इकोनॉमी है, वो भी अच्छे नंबर के साथ में। इंडिया के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी हाई है जो कि दुनिया में नहीं है। हमारे देश के अंदर पंद्रह साल पहले अगर हम देखते तो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं करता कि बाईस से ज्यादा शहरों के अंदर मेट्रो चलती, कोई ये एक्सपेक्ट नहीं करता था कि R R T S system आती, बुलेट ट्रेन कंस्ट्रक्शन इतना आगे होने की उम्मीद किसी को नहीं थी, इंडस्ट्रियल आउटपुट ऑलमोस्ट डबल हो जाने के बारे में कोई बात नहीं करता, इंडिया में सेमीकंडक्टर्स के डेवलपमेंट के बारे में लोग कोई बात नहीं करते, इतने एक्सप्रेसवे नेटवर्क कभी बन सकते थे भारत में ये लोगों को पता नहीं। मोस्टली वो जनरेशन जिन्होंने 2004-5 के बाद की दुनिया नहीं देखी उनको जो है वो चीजें आइडिया है नहीं कि एक टाइम पे इंडिया कितना ज्यादा होपलेस था और एकदम बेसिक बेसिक चीजें जैसे कि मतलब सिलेंडर के लिए लाइन में रुकना पड़ता था वाली टाइम जो है वो लोगों को याद नहीं है, टेररिस्ट अटैक्स वाले टाइम लोगों को याद नहीं है। तो कहीं ना कहीं पे ऐसे बोल देना कि फेलिंग कंट्री नो फ्यूचर, ये बोलना बहुत आसान है। ब्रॉडर पर्सपेक्टिव को जो समझना है उसके लिए थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा उसमें सेंस लगता है, तो वो समझने के वजह से कोई कंक्लूजन अगर आता है तो अलग बात है, लेकिन बिना समझे अगर कोई दो घटनाएं आप पढ़ लेते हो फेसबुक ट्विटर इंस्टाग्राम पे, स्पेशली इंस्टाग्राम पे, और उसके थ्रू अपना कोई कंक्लूजन दे रहे हो तो ऑब्वियसली वो काइंड ऑफ एक बहुत ज्यादा नैरो माइंडेड और काफी ज्यादा छोटी बात है। तो किसी भी चीज को जो है बड़े इसमें लेना चाहिए। दिक्कतें है बहुत बड़ी बड़ी है जिनको सॉल्व करना जरूरी है, बाबूडम है, जुडिशरी के अंदर प्रॉब्लम्स है, पॉलिटिकल यहाँ पे बहुत इश्यूज है, कास्ट इश्यूज है, खटाखट इश्यूज है, कई चीजें हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरी साइड में कोई डेवलपमेंट नहीं हो रहा, ये बात भी कहना गलत हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपके पास कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर पूछ सकते हो। बाकी आपके पास कोई न्यूज़ सबमिट करने के लिए है तो उसके लिए आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। मिलेंगे अगले वीडियो में।